Mount Everest दुनिया की सबसे उची चोटी Mount Everest परवत दुनिया का सबसे उचा परवत शिकर है Everest चोटी नेपाल और चीन के तिबब इलाके में पढ़ती है यह हेमाले के वरिह अध्यमाले श्रेणी में आता है विश्व की इस सबसे उची चोटी का नाम एवरेस्ट भी 19 सदी के एक प्रख्याद ब्रिटिश सवेयर और भूगोल विशेश अगे जायर जेवरेस्ट के नाम पर रखा गया है क्योंकि उन्होंने ही सबसे पहले इस चोटी की जानकारी दी थी संस्क्रित में एवरेस्ट को देवगीरी कहा गया है तो नेपाली में सग्रमा था यानी स्वर्ग का शीर्ष पहले इसे एक्सवी के नाम से जाना जाता था तिब्बती में यहचो मोलूंगमा तथा चीनी में जुमुलांगमा फेंग कहलाती है ट्रसित बंगाली गणितगे और सवेर राधानाथ सिकदर ने 1856 में ही अपनी गणनाओं से दुनिया को बता दिया था कि एवरेस्ट 39,000 फिट उंचा है राधानाथ सिकदर स्वयम भी जॉर्च एवरेस्ट की शिष थे सर्वे अफ इंडिया ने 1954 में माउंट एवरेस्ट की उंचाई 8,848 मीटर मापी थी जिसकी नई उंचाई अब समुद्र सतेर से 8,848.86 मीटर है अगर फीट में गिने तो यह 29,031.7 फीट होती है 16 माई 1985 में जापानी परवतारोही जुंकुत ताबे ने माउंट एवरेस्ट की चढ़ने वाली पहली महिला का तमगव हासिल किया था साल 1984 में दुनिया की सबसे उंची चोटी माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम भारतिय महिला बशेंद्री पाल बनी नेपाल की रहने वाली लखपा शेरपा दुनिया की एकलोती ऐसी महिला है जिन्होंने 8 बार माउंट एवरेस्ट पर फत्तह किया है लखपा शेरपा ने साल 2000 में पहली बार एवरेस्ट पत्तह किया था अरुनिमा सिन्हा माउंट एवरेस्ट पत्तह करने वाली दुनिया की पहली विकलांग महिला है